और चली एसीम योगे आते तरनात इस वक्त लाइक तस्वीरों में दिखना हैं क्या कह रहें आपको सुनाते हैं मित्रों मैं आपका स्वागत करता हूँ उत्तरप्रदेश विधान मंडल काज से सत्र प्रारम होने जा रहा है ग्यारा बजे सम्वेत सदन को माने राज्यपाल महोदे का महित्तपूर्ण अईभासन सुनने का उसर प्राप्त होगा और इसके साथ ही देश के सबसे बड़े विधान मंडल की बजट सत्र की कारवाई प्रारम हो जाएगी यहाँ बजट सत्र है राज्यपाल महोदे के विभासन से प्रारम हो करके 22 को उत्तर प्रदेश के पचीश करोड जनता के लिए सदन में बजट प्रस्तुत होगा इसके उपरांथ अई भासन पे और बजट पे दोनों सदनों में चर्चा होने के उपरांथ नहीं पारित किया जाएगा अन्य विधाय कारे संपन होने है मने विधायकों के द्वारा अपने छेतर से समंदित विभिन मुद्दों को भी सदन के आउसर सदन के पटल पर रखने और सरकार का ध्याना कर्शित करने का एक आउसर प्राप्त होगा लोक तंत्र की एक मेंतो पूंड धूरी है विधाय का और अपने उस अस्तंब के रूप में हर एक जन प्रतिनीदी का दाहित्त है कि वह अपनी बात को प्रवी प्रभावी धंग से सकारात्मक धंग से सदन के पटल में रखें यह उनका अधिकार है और सरकार का दाहित्त है कि वह सरकार सभी मुद्दों पर चर्चा करने के लिए उन मुद्दों पर एक सारगर्वित चर्चा के लिए तयार है और हर एक मुद्दे का जवाब भी देने को तयार है और मेरी अपील होगी कि प्रदेश की जनता जनारदन ने जिस भाव के साथ मन्य जन प्रतनिदियों को सदन में भेजा है उन भावनाओं की उन रूप आचन करते वे हम सदन की कारवाई को सांदार तरीके से चला करके राज्य विधान मंडलों में उत्तरप्रदेश विधान मंडल अपने एक नजीर प्रस्तुत करे या एक आउसर हमारे पास है अभी इस सत्र की कारवाई 20 फरवरी से लेके 10 मार्च तक निरधारित की गई है अगर कोई तिथी ऐसा लगता है कि इसमें है तो उस दोरान हम लोग सनी बार के दिन भी कारे दिवस को लेने की बारे में गंभिरता पुर्वक सभी दल्य नेताओं के साथ मिल करके मनने अध्यक्स मौद है और सवापती मौद है इस कारिक्रम को और उस एजेंडे को उस रूप में तयार करेंगे और अच्छी बहस को का एक मन्चम बनाए हमारा सदेव से मनना रहा है कि लोक तंत्र में सत्ता पक्स और विपक्स यह दोनों लोक तंत्र की महतुपूर धूरी है और इस महतुपूर धूरी में दोनों को मिल करके जनता जनारदन ने जो दाहित्त जिसको सौपा है उसके इन रूप दोनों अपने दाहित्तों का निर्वहन करे और सामती हो सकती है लेकिन सत्ता पक्स भी कभी किसी मुद्दे से चर्जा से भाग नहीं सकता अगर प्रदेश के हित में है जन हित से जुड़ावा मुद्दा है लेकिन और सामती के कारण हम कारे को बाधित करें यहाँ न लोकतंत्र के हित में है और नहीं यहाँ प्रदेश के हित में है हमें जो भी बात रखनी है सालिंता के साथ प्रभावी सब्दावली में सदन के सम्वक अगर रखते हैं तो हमारी बात भी जनता जनार्दन के पास पहुँचेगी और सरकार भी अपने पक्स को वहाँ पर उसी प्रभावी डंग से रखने के लिए प्रयास करेगी मैं सभी मान्य सदस्यों का आज बजड सत्र प्रारम होने पर इरदैसे अविनंदन करता हूँ उनका स्वागत करता हूँ और विश्वास करता हूँ कि राज्यपाल महोदे के विभाशन के साथ ही प्रारम हो रहे बजड सत्र में हर एक मान्य जन प्रतनी थी जनता जनार्दन और लोकतंत्र की भावनाओं को सम्मान करते वे सदन की कारवाई को आगे चलाने के लिए आगे बढ़ाने के लिए अपना सार्थक और सकारात्मक योगदान देगा मुझे पुरा विश्वास है कि देश के सबसे बड़े विधान मंडल कि एक कारवाई अन्यों के लिए एक नजीर बन पाएगी धन्यवाज़ तो सियम योगी आधितनाथ को आप सुन रहे थे कई मुद्धों पर एह सहमती हो सकती है सियम योगी का ये कहना है लेकिन सहमती के कारण काम में बादा ना हो ये उमीद हम जता रहे है विपक्ष से और जो भी चर्चा सदन में हो वो शालिंता के साथ